कई बार क्या होता है ना कि हमें अचानक कोई शादी या कोई पार्टी में जाना पड़ जाता है तो हमारे लड़कियों के दिमाग में एक ही चीज़ पहले आती है कि भाई हम ऐसे तो नहीं जा सकते, इतने सारे बाल फेस के ऊपर लेके हमें तो इनको हटाना पड़ेगा, तब ही हम जा पाएंगे, वरना मिस कर देंगे। मिस तो हम नहीं करने वाले क्योंकि इतनी सारी दावत खाने को मिली को रेडी शेडी होने को मिलेगा, तो हम मिस तो नहीं करना चाहते, लेकिन बालों को कैसे हटाएं, तो आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप इंस्टेंट बालों को हटा सकते हो और पार्टी लाइक ग्लो फेस के ऊपर लेके आ सकते हैं। मतलब इस तरीके से डबल फ़ायदा आपको मिलने वाला है। एक तो आपके चेहरे से FACIAL HAIR जो है वो हट जाएंगे, साथ ही साथ आपको बहुत अच्छी ग्लोइंग और आपकी स्किन पहले से बहुत ज़्यादा ब्राइट आपको लगेगी, एकदम से आपकी स्किन चमकने लगेगी। बहुत अच्छी ये वीडियो आपके लिए होने वाली है, बहुत काम की वीडियो होने वाली है, लेकिन प्लीज़ ध्यान से समझना कि उसको प्रिपेयर कैसे करना है, उसको कैसे लगाना है और आपको हटाना कैसे है, और क्या इससे आपके जो बाल है वो दोबारा आएंगे या फिर मोटे तीखे बाल तो नहीं आएंगे, या कितने दिन के बाद आएंगे, और क्या इस रेमेडी को आप स्टोर कर सकते हैं। बहुत सारे डाउट्स आपके मन में होंगे ना, तभी क्लियर होंगे जब वीडियो को एंड तक देखोगे, मैं सब कुछ आपको बता दूंगी। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए आए हो तो मैं आपको बता दूं, आप देख रहे हो NEHA BEAUTY TIPS चैनल को और मैं हूं नेहा। मैं आपके साथ स्किन केयर, हेयर केयर के रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारी होम रेमेडी शेयर करती रहती हूँ, FACIAL HAIR के रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियो शेयर करती रहती हूँ। अगर आप इंटरेस्टेड हैं मेरे यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बनने के लिए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।
इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए होगा पील ऑफ मास्क। ये मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा, आप कोई भी ब्रांड का आपके पास है तो आप ले सकते हैं। तो ये पील ऑफ मास्क कैसे काम करते हैं, ये आपके फेस जब आप इसको लगाते हैं तो ये आपके फेस के ऊपर से जो छोटे-छोटे से बाल होते हैं वो उनको हटा देते हैं। साथ ही साथ आपके फेस के ऊपर पार्लर लाइक ग्लो मिलता है, जो पार्लर में जाके आप फेशियल ब्लीच करवाते हैं वैसा ग्लो आपको घर बैठे ही मिल जाता है। अगर आपको शादी पार्टी में जाने से पहले ही अगर इसका इस्तेमाल करते हैं तो फेस से जो बाल हैं वो भी हट जाते हैं, साथ ही साथ आपकी फेस काफ़ी अच्छा ग्लो आने लगता है, काफ़ी आपकी स्किन पहले से बेटर और फेयर हो जाती है। सर्दियों का मौसम है तो इसलिए ये बेचारा भी थोड़ा सा जम गया है, इसको निकालने में पूरा जोर लग रहा है मेरा। नेक्स्ट आपने इसमें आधा चम्मच चावल का आटा ऐड करना है। अगर चावल का आटा अभी आपके पास अवेलेबल नहीं है तो उस कंडीशन में आप बेसन भी ले सकते हैं, सिर्फ आपको आधा चम्मच ही लेना है। अभी स्किन आपकी अच्छे से चमक जाए, अगर टैनिंग वगैरह है वो भी हट जाए तो उसके लिए आपने इसमें थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर देना है, नींबू का रस इसमें ऐड करना है, सिर्फ आधा चम्मच ही आपको चाहिए होगा। अगर आपको लेमन सूट करता है तो आप लेना, वरना आप स्किप भी कर सकते हैं। लेकिन इसमें विटामिन सी होता है जो कि स्किन को इंस्टेंट फेयर करने में मदद करता है। फिर लास्ट में इसमें आपको एक चम्मच जो टमाटर का रस ऐड करना है। टमाटर का रस ना बहुत अच्छे से टैनिंग को रिमूव करता है, स्किन को ग्लो ग्लोइंग करने में बहुत अच्छे से मदद करता है। अगर आप स्किन लाइटनिंग के लिए इसका यूज़ किया जाता है, इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो ये अगर आपको बहुत अच्छा ग्लो फेस के ऊपर चाहिए तो टमाटर के रस को आपने इसमें एक चम्मच टमाटर का रस ऐड कर लेना है। फिर आपने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मिक्स करके ये आपका पार्टी लाइक ग्लो के लिए और FACIAL HAIR को रिमूव करने के लिए बहुत अच्छा पैक बन के बिल्कुल प्रिपेयर है। लेकिन इसको लगाना कैसे, हटाना कैसे, आप देखते रहिए वीडियो को, मैं आपको पूरा लगा के हटा के दिखाने वाली हूँ।
फिर आपने इसको अपने क्लीन फेस के ऊपर लगा लेना है। पहले फेस के के ऊपर आपके कोई मेकअप नहीं होना चाहिए, बिल्कुल आपको फेस को पानी के साथ पहले वॉश कर लेना है। उसके बाद फिर आपने इसकी मोटी सी लेयर अपने फेस के ऊपर लगा लेनी है। लेकिन लगाते समय इस बात का ध्यान रखना, ऐसा ना हो कि कि किसी साइड पे आपने बहुत मोटा लगा लिया और कहीं कहीं आपने बहुत पतला लगा लिए। आप चाहो तो इसको ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं या फिर हाथों से भी लगा सकते हैं, जैसे आप कंफर्टेबल हो। लेकिन आपने इसकी एक बराबर मात्रा में मतलब लेयर लगानी है पूरी फेस के ऊपर। फिर आपने इसको लगाने के बाद सूखने तक वेट करना है, इस बात का ध्यान रखना है। आपने इसको प्रॉपर ड्राई करना है, पूरा अच्छे तरीके से सूखना चाहिए। ये ना हो कि कहीं कहीं से अगर अभी वेट है, गीला है तो आपने इसको रिमूव नहीं करना। अच्छे से आपने टाइम लेके इसको सूखने देना है। उतनी देर आपको अपने घर का काम कर, काज कर लीजिए। सूखने के बाद फिर आपने इसको रिमूव करना है। जैसे मैं दिखा रही हूँ, नीचे से ऊपर की ओर बालों की अपोजिट डायरेक्शन में आपने इसको ऐसे हटा लेना है। लेकिन सच में बताऊँ ना, मैंने कब से लगा रखा है, अभी विंटर्स इतनी है, इतनी ठंड पड़ रही है, जिस वजह से ना ये सूखने का नाम ही नहीं ले रहा था और मेरे को कहीं बाहर जाना था तो फिर मैंने इसको हटा लिया। तो आपने ऐसी गलती नहीं करनी, आपने अच्छे तरीके से सूखने देना है। जब आप सूखने देंगे तो बड़े ईजिली ये एक ही बार में सारा रिमूव हो जाएगा। मेरी तरह ऐसे नहीं होगा कि छोटे छोटे स्ट्रोक्स में निकलेगा। इससे आप शादी पार्टी में जाने से पहले फेस के ऊपर से बालों को हटा सकते हैं, लेकिन अगर आप परमानेंट सोल्यूशन चाहते हैं कि हमेशा के लिए आपके फेस के ऊपर से बाल हट जाएं, कोई नेचुरल तरीका हो, तो उस टॉपिक के ऊपर मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत अच्छा तरीका है, घरेलू तरीका है, घर बैठे आप अपने फेस और बॉडी से बालों को हटा सकते हैं बिल्कुल नेचुरली और परमानेंटली। उन वीडियोस के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप ज़रूर से देख लेना। बाद आपने इसको अच्छे से रिमूव कर लेना है। रिमूव करने के बाद आपको एक छोटा सा काम और करना है। आप फेस के ऊपर एलोवेरा जेल लगा सकते हैं या फिर जो भी आप डे क्रीम या फिर जो मॉइस्चराइज़र लगाते हैं उसको डेफिनेटली लगा लीजिए ताकि आपकी स्किन अच्छे से हाइड्रेट भी हो जाए। अभी आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि इसको हमें कितनी बार यूज़ करना चाहिए। मैं तो बोलूँगी आप इसको पंद्रह दिन में एक बार यूज़ कर सकते हैं या फिर अचानक आपको कोई शादी फंक्शन में जाना है तो उस कंडीशन में भी आप इसका यूज़ करके जा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको रेगुलर बेसिस पे यूज़ करना चाहते हैं तो पंद्रह बीस दिन में आपको एक बार ही इसका इस्तेमाल करना है।
लेकिन अगर आप जड़ से ही हटाना चाहते हैं चेहरे से अनचाहे बालों को, तो उस टॉपिक के ऊपर मैंने आपके साथ वीडियो शेयर की है। तो प्लीज़, बहुत अच्छा तरीका है, बहुत असरदार है, बहुत आसानी से बन जाता है। उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप ज़रूर से देख लेना। और बॉडी unwanted hair को अगर आप हटाना चाहते हैं तो नहाने से पहले आपने सिर्फ उसको कुछ देर लगाना है। उसके बाद कुछ दिन के अंदर आप देखेंगे आपके जो शरीर के अनचाहे बाल है वो हटने शुरू हो जाएंगे। वो तरीका भी आप देख लेना, उन सभी वीडियो के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो I hope आज की ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रही होगी, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियोस को देखने के लिए। तो मैं नेहा मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.